नमस्कार मित्रों, पुशअप्स या दंड को बहुत ही ज़्यादा इग्नोर किया जाता है जब बात आती है मसल ग्रोथ की। बहुत सारे लोग ये मान लेते हैं कि दंड केवल एक वार्म अप एक्सरसाइज है या फिर इसे एक केवल बेसिक एक्सरसाइज की तरह देखते हैं। लोग ये सोचते नहीं हैं कि इससे भी मसल ग्रोथ हो सकती है, क्योंकि वो जिम की एक्सरसाइजेस को या फिर बाकी एक्सरसाइजेस को ज़्यादा एडवांस लेवल के समझते हैं। लेकिन जैसे कि हमें पता है कि कोई भी एक्सरसाइज एडवांस लेवल की या फिर छोटी लेवल की नहीं होती है, उस एक्सरसाइज की टेक्निक कितनी अच्छी है या फिर उसे किस प्रकार से किया जाता है, इसके ऊपर उसकी लेवल तय होती है। इसीलिए आज मैं आपको 40 दिन का केवल पुशअप से बना हुआ एक ऐसा प्रोग्राम बताने वाला हूँ जिससे आपकी chest, शोल्डर और ट्राइसेप्स तीनों भी बहुत ही अच्छे से बढ़ेंगे और उनकी ग्रोथ भी बहुत ही अच्छे से होगी। इन 40 दिनों में आपको अपने डाइट का अच्छा ख्याल रखना है। अपने खाने में आपको प्रोटीन की मात्रा बढ़ानी है, हरी सब्जियां बढ़ानी है और फल बढ़ाने हैं। इस प्रोग्राम को आपको हफ्ते में 3 दिन करना है, जैसे कि सोमवार, बुधवार और शुक्रवार, और एक दिन की बीच में रेस्ट आपको लेनी है। उस दिन आप पुलअप्स या स्क्वाट्स इनमें से कोई भी एक्सरसाइज चूज़ कर सकते हो। इन 40 दिनों में हम केवल chest, शोल्डर और ट्राइसेप्स की ग्रोथ पर ध्यान देंगे। तो इस प्रोग्राम की शुरुआत में हम सोमवार के दिन साधारण दंड से शुरू करेंगे। साधारण दंड आसान होते हैं, इसलिए हम इसके 30 से 50 रिपीटेशंस करेंगे और वो भी 3 से 5 सेट के लिए। यहाँ पर मैंने रिपीटेशंस और सेट को कम ज़्यादा रखा है, वो इसलिए क्योंकि हर किसी की ताकत कम ज़्यादा हो सकती है। तो जिन्हें 30 या 40 रिपीटेशंस बहुत ही कम लगते हैं वो 50 रिपीटेशन से शुरू करेंगे और जिन्हें 3 सेट कम लगते हैं वो 4 या 5 सेट से शुरू करेंगे। और साधारण दंड को आपको हर हफ्ते केवल 5 दंड से बढ़ाना है। जिस भी हफ्ते आप 5 दंड नहीं बढ़ा पाओगे, यानी कि समझ लो आप 55 दंड पर पहुंच गए और अगली बार आप 60 दंड नहीं कर पाए, तो उस समय आपको एक सेट बढ़ा देना है। इस प्रकार से आपको साधारण दंड में प्रोग्रेस करती जानी है। आपको हर बार रिपीटेशंस और सेट दोनों नहीं बढ़ाने हैं। सबसे पहले आप केवल 5 रिपीटेशन से बढ़ाने की कोशिश करोगे, अगर वो ना हो तब आप एक सेट बढ़ाओगे। तो हफ्ते के दूसरे वर्कआउट में हम यानी कि बुधवार को 2 एक्सरसाइज करेंगे। पहले एक्सरसाइज में हम पैर ऊपर रख के साधारण दंड करेंगे। पैर ऊपर रखकर दंड करने से हमारे अपर chest और शोल्डर का वर्कआउट अधिक होगा और इससे दंड अधिक मुश्किल भी होगा। तो यहाँ पर हम 15 से 30 रेपिटेशन से शुरुआत करेंगे और केवल 3 से 4 सेट ही करेंगे। यहाँ पर भी हमें वही करना है, हर हफ्ते 5 रेपिटेशंस बढ़ाने हैं और जिस हफ्ते 5 रेपिटेशंस नहीं बढ़ेंगे उस हफ्ते एक सेट बढ़ा देना है। ऐसा हम 6 हफ्तों के लिए करेंगे। बुधवार को ही दूसरी एक्सरसाइज होगी मिश्र दंड। मिश्र दंड से हमारे कंधे और ट्राइसेप्स बहुत ही अच्छे से ट्रेन होंगे। मिश्र दंड के भी हम 15 से 30 रेपिटेशंस करेंगे और 3 से 4 सेट लगाएंगे और जिस हफ्ते रेपिटेशंस नहीं बढ़ेंगे उस हफ्ते हम एक सेट बढ़ा देंगे।
हफ्ते के तीसरे वर्कआउट में यानी कि शुक्रवार को हम धीमे दंड लगाएंगे। यहाँ पर भी हम साधारण दंड का ही उपयोग करेंगे, लेकिन इसे हम बिल्कुल धीरे-धीरे ही करेंगे। यहाँ पर दंड को हमें इतने धीरे करना है कि केवल 10 से 20 रिपीटेशन से हो जाए और इसके केवल 3 ही सेट हमें करने हैं। इससे हमारे अधिक से अधिक मसल ज़्यादा एंगेज होंगे और हमारा कंट्रोल भी अधिक से अधिक बढ़ेगा। यहाँ पर भी हमें हर हफ्ते केवल 5 रिपीटेशंस बढ़ाने हैं और जिस भी हफ्ते 5 रिपीटेशंस ना बढ़ पाए उस हफ्ते हमें एक सेट बढ़ा देना है, जैसे कि हम 30 रिपीटेशंस तक पहुंच जाए और अगली बार हमें 35 दंड ना जाए, उस वक्त हम सेट बढ़ाकर 3 से 4 कर देंगे। इस तरह से हमें प्रोग्रेस करती रहनी है। इसके बाद हम राममूर्ति दंड लगाएंगे। राममूर्ति दंड भी धीमे दंड के जैसा ही मुश्किल होता है या फिर उससे भी ज़्यादा मुश्किल होता है। राममूर्ति दंड साधारण दंड के जैसा ही होता है, केवल इसमें हम जैसे ऊपर की ओर जाते हैं वैसे ही पीछे की ओर भी आते हैं। पर आप मुझे राममूर्ति दंड करते हुए देख सकते हो। राममूर्ति दंड हमारे ट्राइसेप्स की ग्रोथ के लिए और हमारे शोल्डर्स की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। राममूर्ति दंड के भी हम केवल 10 से 20 रिपीटेशन से शुरुआत करेंगे और केवल 3 ही सेट करेंगे और इसे भी हम हर हफ्ते 5 रिपीटेशन से बढ़ाएंगे। जिस भी हफ्ते हम 5 रिपीटेशन ना बढ़ा पाए उस हफ्ते एक सेट बढ़ा देना है। इस प्रकार से हमें हर दंड में और हर वर्कआउट में केवल 5 रिपीटेशंस हर हफ्ते बढ़ाने हैं 6 हफ्तों तक। जिस भी हफ्ते आपके दंड 5 दंड से ना बढ़े उस हफ्ते आपको उस एक्सरसाइज में एक सेट और ऐड कर देना है। इस प्रकार से 6 हफ्तों में हर किसी का वर्कआउट अलग-अलग दिख सकता है। इस प्रोग्राम से और इन exercises से आपकी chest, शोल्डर और ट्राइसेप्स की साइज़ केवल 40 दिनों में बहुत ही ज़्यादा बढ़ेगी, इसकी गारंटी मैं आपको देता हूँ। बस आपको अपने डाइट का ध्यान रखना है। साथ ही साथ कोई भी बिगिनर इस प्रोग्राम को बिल्कुल ना करें। इस प्रोग्राम से अगर आपको कोई फ़ायदा होता है तो मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना। वीडियो आपको कैसी लगी ये मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री राम।